अभी मैं आज एक नए टॉपिक की शुरुआत करवा रहा हूं आप सभी को, and the name of this topic is actually passive voice. तो आप लोग सब अच्छे से जानते हैं कि what the passive voice is all about. आप में से कुछ लोगों ने Passive Voice पढ़ा भी होगा पहले, लेकिन यहाँ पर जो हम पढ़ेंगे वो थोड़ा अलग रहेगा क्योंकि हमको टीचर बनना है, है ना। तो ये Passive Voice अभी तक आपने जो भी Passive Voice पढ़े हैं उससे डिफरेंट ही रहेंगे। लेट मी टेल यू, सबसे पहले आपके स्टूडेंट्स को आपको बताना है कि Passive Voice होते क्या हैं। तो आप उनको ये सिखाएं कि भाई देखो, आपका जो सेंटेंस होता है इसमें सब्जेक्ट होता है और प्रेडिकेट होता है। सब्जेक्ट वो जो काम को करे और प्रेडिकेट वो जो ये दिखाए कि क्या काम हुआ। आई गो देयर, तो I is actually subject and go there is actually a predicate. ठीक है, ये आपने अपने बच्चों को सिखा दिया, आपने अपने स्टूडेंट को ये चीज सिखा दी, आपका स्टूडेंट सीख गया। लेकिन अब आपको क्या सिखाना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज वो ये कि आपने कहा कि भाई I go there, I speak English, आपने कहा आई हेल्प हिम, ठीक है, सरल सरल सेंटेंस लेते हैं अपन, दे प्ले क्रिकेट। अब मान लीजिए ये सारे सेंटेंस में आपका आगे देखो क्या आ रहा है, सब्जेक्ट आ रहा है, आई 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 दे, ये सब सब्जेक्ट है। लेकिन पैसिव, ये सब एक्टिव वॉइस के सेंटेंस, लेकिन Passive Voice में क्या होता है, ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट के जस्ट बाद में लगता है प्रेडिकेट। मतलब यहां पर subject plus predicate active voice में होता है और Passive Voice में क्या हो जाता है, ऑब्जेक्ट के बाद में प्रेडिकेट। अब आप कहोगे सर ये तो पूरा बदल गया है। जी हाँ, ऑब्जेक्ट के बाद में प्रेडिकेट कैसे, जैसे मान लो ऑब्जेक्ट है क्रिकेट, तो आपके सेंटेंस की शुरुआत जो है वो क्रिकेट से होगी। कैसे? क्रिकेट इज प्लेड, क्रिकेट खेला जाता है। ही इज हेल्प्ड, उसकी मदद की जाती है। English is spoken here, यहां अंग्रेजी बोली जाती है। Boys and girls are taught here. लड़कों और लड़कियों को यहां पढ़ाया जाता है। अब कौन पढ़ा रहा है ये हमको समझ में नहीं आ रहा है। अब देखो ना, क्रिकेट इज प्लेड, क्रिकेट खेला जाता है, कौन खेल रहा है ये हमको पता बिल्कुल नहीं है। We don't know who is playing cricket, but here they play cricket, वे क्रिकेट खेलते हैं। लेकिन यहां क्या बोल रहे हैं हम? क्रिकेट इज प्लेड, क्रिकेट खेला जाता है। आप कौन खेल रहा है क्रिकेट को? रवि खेल रहा है, श्याम खेल रहा है, मोहन खेल रहा है, तुम खेल रहे हो, मैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो क्या सीखा हमने? सबसे पहली चीज कि एक्टिव वॉइस जो होते हैं उनमें सब्जेक्ट के बाद में प्रेडिकेट आता है, लेकिन Passive Voice जो होता है उसमें ऑब्जेक्ट के बाद में आपका प्रेडिकेट। अच्छा, प्रेडिकेट समझते हो क्या होता है? प्रेडिकेट मतलब कि वर्ब और उसका ऑब्जेक्ट। कोई भी एक्शन वर्ब जो है उसके साथ में जो ऑब्जेक्ट आता है वो ऑब्जेक्ट और वो वर्ब जो है वो प्रेडिकेट कहलाता है। तो एक्टिव पैसिव में सबसे बड़ा मेजर डिफरेंस ये कि भाई एक्टिव वॉइस में शुरुआत सब्जेक्ट से करते हैं और Passive Voice में शुरुआत ऑब्जेक्ट से करते हैं। एक्टिव वॉइस में सब्जेक्ट का होना बहुत ही जरूरी है, but in passive voice subject is not required. If you have subject use it, if you don't have forget it. Subject है तो लगा दो, नहीं है तो भूल जाओ। अब मैंने कहा क्रिकेट खेला जाता है, क्रिकेट इज प्लेड, इंग्लिश बोली जाती है, इंग्लिश इज स्पोकन। कौन बोल रहा है हमको पता ही नहीं है। So if you don't have subject, just forget in passive voice, because in the passive voice there is no place, there is no importance of subject. In short, subject की कोई अहमियत नहीं है Passive Voice में, और है भी तो लास्ट में लग जाता है कि भाई क्रिकेट इज प्लेड, कौन खेल रहा है, ये लोग खेल रहे हैं, तो cricket is played by them, ये लास्ट में लग जाता है। तो ये चीज सबसे पहले हमको हमारे स्टूडेंट्स को सिखानी है कि what is active voice and what is passive voice. अब सेकंड चीज, वाई टू टीच देम, उनको Passive Voice क्यों पढ़ाना है हमें, ठीक है, ये भी एक प्रश्न उठता है, बहुत बड़ी बात है ये। वी मस्ट नो कि हमें अपने स्टूडेंट को Passive Voice क्यों पढ़ाना है, ठीक है। तो ये चीज भी उनको क्लियर करनी है और ये पहले हमको क्लियर करनी है कि हमको हमारे स्टूडेंट को Passive Voice क्यों पढ़ाना है। तो हमें हमारे स्टूडेंट को Passive Voice भैया इसलिए पढ़ाना है क्योंकि कुछ सेंटेंसेस ऐसे होते हैं, they are already, they are actually spoken in passive voice only. कुछ सेंटेंसेस ऐसे होते हैं जिन्हें Passive Voice में ही बोला जाता है। अब देखो यहां पर एक जो स्टेटमेंट लिखा है, कुछ सेंटेंसेस ऐसे होते हैं जिन्हें Passive Voice में ही बोला जाता है या बनाया जाता है, जो भी आप कहो। तो मुझे बताइए इस वाक्य में आपको क्या दिख रहा है कि कुछ सेंटेंसेस ऐसे होते हैं, there are some sentences There are some sentences जिन्हें Passive Voice में ही बोला जाता है, that are spoken in passive voice. That is the concept, that are spoken in passive voice, जो किसमें बोले जाते हैं, Passive Voice में बोले जाते हैं। ठीक है, आप समझो ना कॉन्सेप्ट क्या है। कुछ सेंटेंसेस ऐसे होते हैं, देयर आर सम सेंटेंसेस जिन्हें Passive Voice में ही बोला जाता है, that are spoken in passive voice. So this is the concept. ये आपका इस तरीके से चल रहा है, there are some sentences that are spoken in passive voice. तो अब ये जो स्टेटमेंट आपने दिया that are spoken in passive voice, इसमें मुझे बताइए सब्जेक्ट क्या है? देयर इज नो सब्जेक्ट, यहां पर कोई सब्जेक्ट है ही नहीं, और जहां सब्जेक्ट नहीं हो वो सेंटेंस किसमें जाता है? Passive Voice में जाता है। एंड इसीलिए हमको हमारे स्टूडेंट्स को Passive Voice पढ़ाना जरूरी हो जाता है कि भाई Passive Voice मतलब कि आपको ऑब्जेक्ट को प्रायोरिटी देना है। मैंने कहा, ध्यान दीजिएगा, मैं सारे के सारे Passive Voice के सेंटेंस बोलता हूं। इंग्लिश पढ़ाई जाती है। अब आगे मैं लिख देता हूं पीआई में, Persona Institute में इंग्लिश पढ़ाई जाती है। दूसरा सेंटेंस, यहां सभी प्रकार की किताबें बेची जाती है। ठीक है, तीसरा, स्कूल्स कल से खोले जाएंगे। अब मुझे बताइए स्कूल को खोलेगा कौन, नहीं पता हमको, लेकिन स्कूल्स कल से खोल दिए जाएंगे। यहां सभी प्रकार की किताबें बेची जाती है, पीआई में इंग्लिश पढ़ाई जाती है। तो ये कुछ ऐसे स्पेसिफिक सेंटेंसेस हैं that are actually spoken, that are actually written only in passive voice. अगर आप इनको एक्टिव में बनाने की भी कोशिश करोगे तो पहले आपको सब्जेक्ट लगाना पड़ेगा, आपको लिखना पड़ेगा इस सेंटेंस को कि भाई स्कूल कल से खोले जाएंगे, तो आपको बोलना पड़ेगा सरकार कल से स्कूल्स खोलेंगी। तो आपको सरकार को बतानी नहीं, गवर्नमेंट को बतानी नहीं है, तो आपने क्या किया, कल से स्कूल खोले जाएंगे। दूसरी ओर यहां सभी प्रकार की किताबें बेची जाती है। अब आपको फिर एक्टिव में बनाना तो आपको बोलना होगा रामू अंकल यहां सभी प्रकार की किताबें बेचते हैं। तो आपको रामू अंकल की बात ही नहीं करना, आपको बोलना है कि यहाँ सारी सभी प्रकार की किताबें बेची जाती है, रामू बेच रहा है, श्यामू बेच रहा है, डजेंट मैटर। पीआई में इंग्लिश पढ़ाई जाती है, Persona Institute में इंग्लिश पढ़ाई जाती है, कौन पढ़ाता है? कि भाई Persona Institute में भूषण सर पढ़ा रहा है, श्याम सर पढ़ा रहा है, वीरेंद्र सर पढ़ा रहा है, शिखा मैम पढ़ा रहा है, कौन पढ़ा रहा है? पढ़ाई तो इंग्लिश जा रही है ना, तो इंग्लिश को प्रायोरिटी देना है हमें, हमें जो पढ़ा रहा है उसको देना ही नहीं। तो ऐसे जब हम ऑब्जेक्ट को प्रायोरिटी देकर ऑब्जेक्ट के बारे में ही बात करते हैं तो वो स्टेटमेंट सारे के सारे Passive Voice में बनते हैं। पहले तो उसको मजे के साथ सिखाओ, बहुत आसान है, कुछ नहीं करते इसमें। क्या करते हैं तो बोले देखो ये आपका बोलना कि एक्टिव वॉइस है, और बोले ये Passive Voice है। इसमें क्या करते हैं तो बोले इसका स्ट्रक्चर देखो, ये होता है V one V five plus object present simple tense में, और बोलना इसको पैसिव में बनाते हैं तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट लगा के यहाँ इज एम आर लगा दो, इज एम आर लगाकर यहाँ बोले वी थ्री लगा दो, बाय प्लस सब्जेक्ट कर दो, ठीक है। तो बोले ये एक्टिव वॉइस, ये Passive Voice, ये प्रेजेंट सिंपल टेंस और ये प्रेजेंट सिंपल टेंस का Passive Voice. बोले वाह सर, वो तो बहुत शानदार चीज बता दी आपने। तो फिर उनको बताओ, बोले ये प्रेजेंट हो गया, ऐसे पास्ट लगता है तो यहाँ क्या लगता है पास्ट में, मतलब वी टू प्लस ऑब्जेक्ट। बोले अब आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर जहाँ इज एम आर लगा उसके नीचे क्या लगा देना, वॉज वर, और फिर V three by plus subject. ऐसे ही बोलना फ्यूचर में बताओ क्या लगता है, तो वो चिल्लाएगा जोर से, विल लगता है सर। बोले वेरी गुड। इसका जब पैसिव बनाता है तो पता है विल किसमें बदल जाता है, विल बी में बदल जाता है बोले। और फिर लगता है V three by plus subject. और फिर उसको ये सिखाओ कि यहां देखो कि मैं इंग्लिश बोलता हूं, आई स्पीक इंग्लिश। कभी भी याद रखना आपके स्टूडेंट्स को अगर आप Passive Voice सिखा रहे हो तो ये टेक्निक से पहले सिखाना, जब वो समझ जाएगा एक्टिव से पैसिव कैसे चेंज हो रहा है तब उसको Passive Voice की धीरे से इंपॉर्टेंस बताना। अब जैसे सेंटेंस लिखा है स्कूल्स कल से खोले जाएंगे, अब उसको ये समझ में नहीं आएगा कि मैं शुरुआत कल से करूं, स्कूल से करूं कि जाएंगे किस, सभी प्रकार की किताबें यहां बिछी है, मैं सभी प्रकार से स्टार्ट करूं कि किताबों से स्टार्ट करूं, किससे करूं। तो ये समझाने के लिए उसको ये समझाना कि आपके सेंटेंस के अंदर जो ऑब्जेक्ट होता है उस ऑब्जेक्ट को पहचानना होता है, और जो मेन ऑब्जेक्ट होता है वही आगे आता है। जैसे देखिए आपने कहा I speak English with my friends. अब देखिए इस सेंटेंस को, I speak English with my friends. अब इसमें आगे जो आएगा वो आगे सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश आएगा, विथ माय फ्रेंड्स आगे नहीं आ सकता क्योंकि ये प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट है। ये ऐसा ऑब्जेक्ट है जो प्रीपोजिशन के साथ आया। देखो ना विथ माय फ्रेंड्स, तो विथ माय फ्रेंड्स यहां आगे नहीं आ सकता, ये उधर पीछे ही रहेगा। आगे सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश आएगा। तो आई स्पीक इंग्लिश का पैसिव बनेगा इंग्लिश, इंग्लिश के साथ इज लगेगा, एम और आर नहीं लगेगा। तो उसको बताओ कि एम आई के साथ ही लगता है, आर जो है दो या दो से ज्यादा जो बड़े ऑब्जेक्ट्स होंगे या फिर आप कह सकते हैं प्लूरल ऑब्जेक्ट जो होंगे उनके साथ आपको आर लगाना है। तो English is spoken by me with my friends, या फिर English is spoken with my friends by me. By me मतलब आई का क्या हो गया, देखो आई का हो गया बाय मी, ये बाय के बाद मी। ऐसे ही शी का क्या हो जाएगा, बाय हर। दे का क्या हो जाएगा, बाय देम। वी का क्या हो जाएगा, बाय अस।
और क्या छूटा, यू का तो यू ही होता है, ही का क्या हो जाएगा, बाय हिम। बस ये पांच के चेंज होते हैं। इसके अलावा मान लो यू आ गया तो यू का बाय यू ही होगा, रवि आ गया तो बाय रवि ही होगा। चेंज ये पांच छह के होते हैं जो मैंने लिख दिए यहाँ पर। तो ये बात है कुल मिला के जो आपको ऐसा समझनी है। अगर आपको ये समझ में आ जाता है कि भाई ये किस तरीके से वर्क कर रहा है तो फिर सारी चीजें आसान हो जाती है। तो ये ऐसा चलता है, ठीक है ना। तो आई स्पीक इंग्लिश, तो English is spoken by me, I spoke English, English was spoken by me, I will speak English, English will be spoken by me. That is a concept.